हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं हूं Pooja Singh and welcome back to my channel accounting master class and this is the 26th lecture. ये हमारा 26वां लेक्चर है on the subject economics and आज के लेक्चर में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, that is forms of market, या कुछ बुक्स में इसको Structure of market करके भी दिया गया है। ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम ये टॉपिक डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, Forms of Market. तो चलिए देखते हैं डिटेल में कि हम कौन-कौन से सब टॉपिक आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि मार्केट क्या होता है, ठीक है, फिर मार्केट के कितने फॉर्म्स होते हैं या कह लीजिए मार्केट स्ट्रक्चर क्या होता है। तो दो इसके मेन फॉर्म्स हैं, perfect competition market and imperfect competition market. Imperfect में तीन आते हैं, monopoly, monopolistic and oligopoly market. ठीक है, तो इन तीनों ही मार्केट, ये तीनों ही मार्केट क्या होते हैं, इनके क्या फीचर्स हैं, ठीक है, एंड Perfectcompetitionmarket के बारे में भी ये क्या होता है, इसके क्या फीचर्स हैं, ठीक है, ये सारी चीजें हम आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे। और लास्ट में मैं इन चारों ही मार्केट का कंपैरिजन करके समझाऊंगी कि इन चारों मार्केट में एक्चुअली में क्या डिफरेंस है, राइट। तो ये सारे टॉपिक हम आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। और लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि ये लेक्चर ओवर होने के बाद अगर आपको लगे कि आपने आज कुछ नया सीखा है, कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है, कुछ नॉलेज गेन की है, तो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी जरूर करिएगा। और चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको कॉमर्स स्ट्रीम के जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं, जो आपको स्क्रीन पे इस टाइम दिख रहे हैं, ये जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं इनकी वीडियो लेक्चर सीरीज मिलती है डिटेल में विद नोट्स एंड न्यूमेरिकल। मेरे चैनल पे मैंने आज की तारीख यानी दिसंबर 2021 तक लगभग 300 वीडियो लेक्चर्स आपके लिए अपलोड किए हुए हैं। ये जो स्क्रीन पे आपको सब्जेक्ट्स दिख रहे हैं ये मैं ऑलरेडी कवर कर चुकी हूँ अपने चैनल पे। तो बस मैं यही चाहती हूँ, ठीक है, कि इन वीडियो लेक्चर्स का आप फायदा उठाइए, खुद भी पढ़िए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए, राइट। तो चलिए फिर हम आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। मार्केट, सबसे पहले सवाल ये आता है कि मार्केट क्या होता है। तो मार्केट क्या है? It's a system, ये एक सिस्टम है या कह लीजिए अरेंजमेंट है which brings the buyer and seller in contact with each other. Market वो सिस्टम है, वो प्लेटफॉर्म है जो बायर और सेलर को, बायर मतलब जो खरीदने वाला जो ग्राहक है, एंड सेलर, ठीक है, इन दोनों को कांटेक्ट में लाने वाला जो प्लेटफॉर्म होता है, जो सिस्टम होता है, इसको हम मार्केट कहते हैं। ठीक है, बायर सेलर एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं, ट्रेड करते हैं और फिर ट्रेड में बाय एंड सेल करते हैं, गुड्स की परचेजिंग एंड सेलिंग होती है और फाइनली वो ट्रेड सेटल होता है। तो this is market, इसको हम मार्केट कहते हैं।
कुछ बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स है, जो कह लीजिए आपकी जो लोकल मार्केट है जहाँ पे आप जा करके शॉपिंग करते हैं, दैट इज मार्केट। ऐसा नहीं है। कोई भी ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई भी ऐसा सिस्टम, ठीक है, चाहे वो ऑनलाइन हो, ऑफलाइन हो, टेलीफोन पे हो, ठीक है, कोई भी ऐसा सिस्टम जिससे बायर और सेलर एक दूसरे के कांटेक्ट में आए, ठीक है, एक दूसरे से ट्रेड कर पाए, गुड्स की बाइंग सेलिंग कर पाए, परचेजिंग कर पाए, सेलिंग कर पाए, ठीक है, कोई भी ऐसा सिस्टम, उसको हम मार्केट कहेंगे। ठीक, कोई जरूरी नहीं है कि जो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, जो मॉल, जो लोकल मार्केट है वही मार्केट है। कोई भी ऐसा सिस्टम, ठीक है, जिसमें बायर सेलर कॉन्टैक्ट में आए, उसको हम मार्केट कहते हैं, राइट। तो अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा ना मार्केट के बारे में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं बताती हूँ कि स्ट्रक्चर या Forms Of Market. कुछ बुक्स में स्ट्रक्चर दिया है, कुछ बुक्स में फॉर्म दिया है, तो दोनों ही आपको पता होना चाहिए कि दोनों सेम है, ठीक है। अगर हम Forms Of Market के बारे में बात करें तो दो मेन फॉर्म होते हैं, एक Perfect competition market, एक imperfectcompetitionmarket, ठीक है। फिर imperfectcompetitionmarket के अंदर में तीन टाइप के मार्केट आते हैं, monopoly market, monopolistic market and oligopoly market. तो इन सारे ही, ये फर्स्ट और ये जो दूसरा, तीसरा, चौथा, इन चारों ही मार्केट के बारे में हम आज बहुत डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और लास्ट में मैं इनके डिफरेंस बताऊंगी, इनकी इन मार्केट के बीच में क्या डिफरेंस है, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद Perfect competition market. तो Perfect competition market क्या होता है? ये वो मार्केट होता है where there is a large number of seller and buyer. वो मार्केट जहाँ पे बायर भी बहुत सारे हैं, सेलर भी बहुत सारे हैं, ठीक है, सेलर भी बहुत सारे हैं एंड बायर भी बहुत सारे हैं। कोई individual buyer and seller market में प्रोडक्ट की प्राइस को कंट्रोल नहीं कर सकता। ये बहुत खास बात है। यहाँ पे बायर भी बहुत सारे हैं, सेलर भी बहुत सारे हैं, तो इससे क्या है कि कोई इंडिविजुअल बायर, ठीक है, डिमांड या सप्लाई को इतना ज्यादा इफेक्ट नहीं कर सकता है कि उसकी प्राइस इफेक्ट हो जाए, ठीक है, प्राइस को कंट्रोल नहीं कर सकता है। This is very important feature of perfect competition market, ठीक है। फिर यहाँ पे जो प्रोडक्ट होते हैं वो होमोजीनियस प्रोडक्ट होते हैं। होमोजीनियस मतलब सिमिलर प्रोडक्ट होते हैं, ठीक। और सिमिलर प्रोडक्ट का जैसे एग्जांपल है, जैसे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स, ठीक है, आलू, प्याज, फल, ये सब एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट होमोजीनियस प्रोडक्ट, यहाँ पे प्रोडक्ट सिमिलर होते हैं। और यहाँ पे प्राइस कैसे डिटरमाइन होती है? On the basis of demand and supply. Market में उस प्रोडक्ट की डिमांड क्या है, सप्लाई क्या है, इसके बेसिस पे यहाँ पे प्रोडक्ट की प्राइस डिसाइड होती है। और यहाँ पे प्रोडक्ट क्या ऐसा होता है? होमोजीनियस होता है। एग्जाम्पल के लिए एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट। तो अगर मैं फीचर्स की बात करूं, Perfect competition market के फीचर्स की बात करूं, तो सबसे पहला फीचर क्या है यहाँ पे, अभी मैंने बताया ना, यहाँ पे large number of seller and buyer है। यहाँ पे जो बायर है और जो सेलर है वो लार्ज नंबर है, बहुत लार्ज नंबर में बायर एंड सेलर है, ठीक है। इसीलिए ये जो Perfect competition market होता है ना, इसको, इसमें जो सेलर्स होते हैं, ठीक है, जो सेलर्स होते हैं इनको कहा जाता है they are the price taker, ठीक है, they are not the price maker. ध्यान से समझिएगा, they are not the price maker, they are price taker. ये प्राइस टेकर होते हैं क्योंकि Perfect competition market में जो प्राइस डिसाइड होती है वो किसके बेसिस पर डिसाइड होती है? On the basis of demand and supply.
डिमांड सप्लाई के बेसिस पे प्राइस डिसाइड होती है। तो यहाँ पे जो सेलर होते हैं ना, they are the price taker, market price decide करता है, उन्हें केवल वो प्राइस लेनी होती है, ठीक है। They are not the price maker, वो प्राइस बनाते नहीं है, they are not the price maker, इनके हाथ में नहीं होता है प्राइस फिक्स करना, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ सेलर होते हैं और वो क्या होते हैं, price taker, not price maker. और कोई भी सप्लायर, कोई भी ये जो सेलर होता है, इंडिविजुअल सेलर, वो मार्केट में किसी भी प्रोडक्ट की प्राइस को इफेक्ट नहीं डाल सकता है, प्राइस पे इम्पैक्ट नहीं डाल सकता है। वो सप्लाई बढ़ा के या सप्लाई घटा के प्राइस पे इम्पैक्ट नहीं डाल सकता है, क्योंकि यहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ सेलर है। ऐसे ही जो बायर है वो भी इस मार्केट में जो प्राइस है उसको इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता है। ये बहुत ही खास बात है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट की। अगला फीचर क्या है, बताया अभी मैंने कि यहाँ पे प्रोडक्ट कैसा होता है, होमोजीनियस प्रोडक्ट होता है। होमोजीनियस प्रोडक्ट का मतलब क्या है, सिमिलर प्रोडक्ट, यानी जो बायर है उसके पास कोई रीजन नहीं है कि वो प्रेफर करे एक सेलर को as compare to the other seller. यानी कोई सेलर S1 है, कोई सेलर S2 है, वो इस सेलर से सामान ले और इस सेलर से न ले, ऐसा कोई यहाँ पे आ, क्या लीजिए कोई रीजन नहीं है बायर के पास, क्योंकि सभी के पास क्या है, सिमिलर प्रोडक्ट, होमोजीनियस प्रोडक्ट, एक जैसा प्रोडक्ट है, ठीक है, एक जैसा प्रोडक्ट है, इसीलिए प्राइस भी पूरे मार्केट में क्या होती है, एक जैसी होती है। तो दिस इज होमोजीनियस प्रोडक्ट, ये तीसरा फीचर हुआ। चौथा फीचर क्या है, परफेक्ट नॉलेज। परफेक्ट नॉलेज मतलब कि जो बायर एंड सेलर, यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में जो बायर एंड सेलर होते हैं, they are fully aware of the price prevailing in the market. Market में जो भी प्राइस चल रही है उसके बारे में बायर को भी और सेलर को भी, दोनों को अच्छे से पता होता है, ठीक है। आलू दस रुपए किलो है, ये बायर को भी दस रुपए का रेट चल रहा है, ये बायर को भी बहुत अच्छे से पता है, सेलर को भी बहुत अच्छे से पता है, ठीक है। तो there is a perfect knowledge, ठीक है, regarding the product price in perfect competition market. Buyer को भी पता है, सेलर को भी पता है। अगला जो फीचर है वो है free entry and exit of the firm. ये जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट है, यहाँ पे कोई लीगल रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है एंट्री एंड एग्जिट पे, यानी कोई भी पर्सन परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में आके अपनी फर्म खोल सकता है, ठीक है, एंड एग्जिट भी, एग्जिट मतलब उस फर्म को क्लोज करके, क्लोज मतलब फाइनली पूरी तरीके से बंद करके जा भी सकता है, एग्जिट अपना बिजनेस बंद भी कर सकता है, ओपन भी कर सकता है, नया बिजनेस खोल भी सकता है और बिजनेस को क्लोज भी कर सकता है, मतलब खत्म भी कर सकता है, ठीक है। तो फ्री एंट्री एग्जिट है, यहाँ पे ऐसा कोई लीगल रिस्ट्रिक्शन बहुत ज्यादा नहीं होता है। तो this is the fifth feature. अगला फीचर क्या है इसका, independent decision making and freedom from the check. Independent decision making यानी यहाँ पे कोई भी अग्रीमेंट नहीं होता regarding sellers, regarding production, quantity and price. यहाँ पे इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग होता है, यानी किसी एक सेलर का जो डिसीजन होता है वो दूसरे सेलर से ज्यादा, मतलब इसमें कोई मतलब नहीं होता है। यहाँ पे सेलर्स के बीच में ऐसा सच कोई अग्रीमेंट नहीं है कि हर सेलर कितना प्रोडक्शन करेगा, कितना क्वांटिटी सप्लाई करेगा, कितनी प्राइस फिक्स करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिसीजन एक दूसरे का, एक दूसरे पे जो भी सेलर डिसीजन लेता है वो एक दूसरे पे इम्पैक्ट नहीं डालता है। जबकि आगे मैं आपको पढ़ाऊंगी oligopoly market, ठीक है, वहां पे क्या होता है, जो किसी एक सेलर ने कोई भी डिसीजन लिया regarding pricing of the product, regarding the production, वो दूसरे सेलर को पे इम्पैक्ट डालेगा, लेकिन यहाँ पे इंडिपेंडेंट डिसीजन होता है, ठीक है। अगला जो फीचर है that is perfect mobility. Perfect mobility का मतलब क्या है कि जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन मतलब लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, तो जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उनकी परफेक्ट मोबिलिटी होती है इन परफेक्ट कंपटीशन मार्केट, ठीक है। Factor will move to that industry which pays the highest remuneration, यानी ये जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, ये उस इंडस्ट्री में मूव कर जाते हैं बहुत आसानी से जहां पे उन्हें हायर जहां पे उन्हें हायर सैलरी, हायर रेम्यूनरेशन मिल रहा होता है, वहां पे मूव कर जाते हैं। ये परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में होता है, ठीक है। तो these were the few feature of perfect competition market, right. वैसे अब मुझे लगता है कि आपको अच्छे से परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के बारे में समझ में आ गया है, ठीक। चलिए अब मैं आपको बताती हूँ परफेक्ट कंपटीशन मार्केट के तीन बहुत बेसिक फीचर्स हैं, जरूरी है ये जानना, ठीक है। तीन बेसिक और फीचर है, एडिशनल फीचर है। इन पूरे सेवन, हमने लास्ट में कितना पढ़ा, सेवन फीचर्स। इन सात फीचर को पढ़ने से हम तीन मेन कंक्लूजन ड्रॉ कर सकते हैं regarding the perfect competition market. तो वो अब मैं जल्दी से आपको बता देती हूँ। सबसे पहला क्या है, जो फर्म होती है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में, they are the price taker. मैंने अभी ये बात कही थी ना, they are the price taker not the price maker. Perfect competition market की जो फर्म होती है वो प्राइस टेकर होती है, ठीक है। मार्केट प्राइस डिसाइड करता है on the basis of demand and supply, उन्हें वो प्राइस एक्सेप्ट करनी होती है। They are not the price maker. यहाँ पे फर्म्स जो होती हैं वो प्राइस डिसाइड नहीं करती हैं, प्राइस को मेक नहीं करती हैं, बनाती नहीं है, ठीक है। डिमांड सप्लाई मार्केट डिसाइड करता है प्राइस ऑफ द प्रोडक्ट, ठीक। और ये प्राइस मेकर क्यों होते हैं, सॉरी प्राइस मेकर नहीं, प्राइस टेकर क्यों होते हैं, इसका कारण क्या है? पहला कारण है कि यहाँ पे नंबर ऑफ फर्म बहुत ज्यादा है। ये जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट है यहाँ पे नंबर ऑफ फर्म बहुत ज्यादा है, तो अगर कोई इंडिविजुअल फर्म अपना प्राइस चेंज भी कर देना तो क्या होगा, जो बायर्स हैं वो दूसरे सेलर पे शिफ्ट हो जाएंगे। अगर S1 ये जो सेलर है इसने अपनी प्राइस बहुत बढ़ा दी या बहुत कम कर दी, बहुत बढ़ा दी सपोज करिए, तो क्या होगा, बायर दूसरे सेलर पे मूव कर जाएंगे, क्योंकि सबके पास होमोजीनियस प्रोडक्ट है, एक जैसा प्रोडक्ट है, ठीक है। तो ये पहला कारण है कि यहाँ पे फर्म बहुत ज्यादा होती है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में। दूसरा क्या रीजन है, ये प्राइस टेकर क्यों होती है, क्योंकि यहाँ पे होमोजीनियस प्रोडक्ट होता है, सिमिलर प्रोडक्ट होता है, हर सेलर सेम प्रोडक्ट सेल कर रहा है। तो ये पहला कंक्लूजन है।
अगला एक important conclusion perfect competition market के बारे में ये है कि जो डिमांड कर्व होता है, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का जो डिमांड कर्व होता है दैट इज परफेक्टली इलास्टिक। हमने पढ़ा था ना डिमांड कर्व में, मैंने आपको प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड पढ़ाया था, उस पर मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, ठीक है। तो वहां पे मैंने प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड आपको डिटेल में बताया है, वहां पे फाइव केसेस मैंने आपसे डिस्कस किए हैं, ठीक है। तो उसी में एक केस है परफेक्ट इलास्टिक। तो यहाँ पे परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का जो डिमांड कर्व होता है ना वो कैसा होता है, परफेक्ट इलास्टिक कर्व होता है, ठीक। अच्छा, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर ये पूछा जाए कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट का डिमांड कर्व कैसा होता है तो that is perfect elastic. Perfect elastic का मतलब क्या है? अच्छा, demand price elasticity of demand का फॉर्मूला तो आपको याद है ना, याद है फॉर्मूला? जल्दी से बताइए क्या फॉर्मूला है, या मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे बता दीजिएगा क्या फॉर्मूला है। ये है फॉर्मूला जो मैं लिख रही हूँ, delta Q by Q by delta P by P, यही था ना फॉर्मूला। मैंने माइनस साइन क्यू लगाया क्योंकि there is a inverse relationship between these two, इनके बीच में इनवर्स रिलेशनशिप होता है। तो दिस इज द फॉर्मूला, ये था। तो प्राइस इलास्टिसिटी यहाँ पे क्या होता है, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में price is fix, price fix होती है ना, परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में प्राइस फिक्स होती है, तो प्राइस फिक्स होती है यानी चेंज इन प्राइस है जीरो। डेल्टा पी क्या है, जीरो। डेल्टा पी अगर जीरो यानी डिनोमिनेटर अगर जीरो यानी ईडी इक्वल्स टू क्या हुआ, इनफाइनाइट हुआ ना, ईडी इक्वल्स टू इनफाइनाइट हुआ। इसीलिए जो डिमांड कर्व होता है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में दैट इज इनफाइनाइट, इनफाइनाइट होता है। इसका मतलब क्या है कि firm can sell any amount of output at the prevailing price, यानी जो एग्जिस्टिंग प्राइस है, जो फिक्स प्राइस है, उस पे फर्म चाहे जितने क्वांटिटी ऑफ आउटपुट सेल कर सकता है, ठीक है। और इसका अगर डिमांड कर्व ड्रॉ किया जाए तो ऐसा आता है, यहाँ पे क्वांटिटी हुआ, यहाँ पे प्राइस हुआ, वाई एक्सिस पे प्राइस प्लॉट किया, एक्स एक्सिस पे क्वांटिटी प्राइस प्लॉट किया। तो अगर सपोज करिए प्राइस फाइव है तो यहाँ पे तो प्राइस फिक्स रहती है, तो इसका जो डिमांड कर्व बनेगा दैट विल बी हॉरिजॉन्टल, ये हॉरिजॉन्टल बनेगा। इसका मतलब क्या है कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में फर्म्स कितना भी आउटपुट सेल कर सकती है एट फिक्स प्राइस, ठीक है। तो this is regarding the demand curve, ये बहुत पूछा जाता है, ठीक है, वाइवा वगैरह में भी बहुत पूछा जाता है। चलिए अगला तीसरा एक important conclusion about perfect competition market is, जो फर्म होती है परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में they earn only normal profit in long run. Long run में ये केवल नॉर्मल प्रॉफिट ही रन कर अर्न करती हैं, ठीक है। क्यों? अब आप पूछेंगे क्यों अर्न करती है? ये जो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में जो फर्म्स होती हैं इन्हें नॉर्मल प्रॉफिट ही होता है, इन्हें एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट नहीं होता है, इन्हें नॉर्मल प्रॉफिट होता है लॉन्ग रन में। क्यों? इसका कारण मैंने यहाँ पे लिखा है, बिकॉज क्योंकि यहाँ पे फ्रीडम है entry and exit of the firm की। यहाँ पे कोई भी फर्म आसानी से अपना बिजनेस खोल सकता है, ठीक है, अपनी फर्म एस्टेब्लिश आप कर सकते हैं, एंट्री कर सकते हैं इस मार्केट में और एग्जिट, अपनी फर्म बंद करके जा भी सकते हैं, ठीक है। तो इसकी वजह से यहाँ पे केवल नॉर्मल प्रॉफिट होता है, ठीक। अब मैं आपको बताती हूँ कि एंट्री एंड एग्जिट से क्या इंपैक्ट पड़ता है। देखिए, अगर यहाँ पे एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट हो तो, ठीक है, अगर इस परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में लॉन्ग रन में फर्म को एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट होगा तो क्या होगा, और नई फर्म्स इस इंडस्ट्री में आएंगी और नए नए लोग अपनी फर्म यहाँ पे खोलेंगे। अगर और नए लोग खोलेंगे तो क्या होगा, मार्केट सप्लाई बढ़ जाएगी। मार्केट सप्लाई बढ़ जाएगी तो क्या होगा, मार्केट प्राइस घट जाएगी। मार्केट प्राइस घट जाएगी तो क्या होगा, एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट जो हो रहा था वो क्या होगा, वाइप्ड आउट, वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट नहीं होता है, नॉर्मल प्रॉफिट होता है। और अगर एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉस हो रहा है तो उस केस में क्या होगा, कुछ फर्म जो है वो इस इंडस्ट्री को छोड़ देंगे, कुछ फर्म क्या कर जाएंगे, एग्जिट कर जाएंगे इस इंडस्ट्री से। तो इससे क्या होगा, मार्केट सप्लाई एग्जिट कर जाएंगे तो मार्केट सप्लाई फॉल हो जाएगी, मार्केट सप्लाई फॉल हो जाएगी, मार्केट प्राइस बढ़ जाएगी, मार्केट प्राइस बढ़ जाएगी तो जो लॉस हो रहा था वो क्या होगा, डिसअपियर हो जाएगा, वो भी वाइप्ड आउट हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ठीक। तो इसीलिए ना तो यहाँ पे एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट होता है ना एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉस होता है, यहाँ पे क्या होता है, नॉर्मल प्रॉफिट होता है। ये भी वाइवा में बहुत पूछा जाता है कि परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में एक्स्ट्रा नॉर्मल प्रॉफिट होता है कि एक्स्ट्रा नॉर्मल लॉस होता है। तो यहाँ पे there is only normal profit, यहाँ पे नॉर्मल प्रॉफिट होता है। तो ये तीन इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है अबाउट परफेक्ट कंपटीशन मार्केट, ध्यान रखिएगा इन्हें, ठीक। चलिए अब मैं आप अगला मार्केट हम डिस्कस करते हैं, that is monopoly. Monopoly, mono मतलब क्या होता है, सिंगल, पोली मतलब फर्म जो कंट्रोल करती है, ठीक है। तो यानी यहाँ पे सिंगल फर्म है। मोनोपोली वो मार्केट स्ट्रक्चर है, वो मार्केट का फॉर्म है जहां पे मोनो है, मोनो मतलब सिंगल फर्म है, ठीक है। तो that is called monopoly market. Monopoly market क्या है, मोनोपोली वो मार्केट स्ट्रक्चर है where there is a single seller of the product, जहां पे प्रोडक्ट का सिंगल सेलर है और उसका कोई भी क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं है मार्केट में, तो दैट इज कॉल्ड मोनोपोली, उसको मोनोपोली कहते हैं, ठीक है। वो मोनोपोली मार्केट स्ट्रक्चर है। मोनो मतलब याद रखिएगा, मोनो मतलब सिंगल, पोली मतलब फर्म जो कंट्रोल करे, तो यहाँ पे सिंगल फर्म होती है जो कंट्रोल करती है पूरे मार्केट को, ठीक। इसका बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है रेलवेज, जिसे गवर्नमेंट ओन करती है। बताइए रेलवे का कोई सब्स्टिट्यूट है? ठीक है, रेलवे का कोई सब्स्टिट्यूट है? तो इंडिया में रेलवे का तो कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है ना। तो this is a perfect example of monopoly, ठीक। अब मोनोपोली जो मार्केट है इसके कुछ मैं फीचर्स बताती हूँ। सबसे पहला फीचर है यहाँ सिंगल सेलर है and large number of buyer है। आप एकदम रेलवे को ध्यान में रख करके पूरे फीचर इमेजिन करिएगा। यहाँ पे सिंगल सेलर है, रेलवे सिंगल से मतलब सर्विस प्रोवाइडर है या सेलर कह लीजिए है, और यहाँ पे लार्ज नंबर ऑफ बायर है, ठीक है। दूसरा क्या है फीचर, यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन है on entry of new firm, obviously restriction है, ठीक है। कोई भी क्या रेलवेज की कोई भी कंपनी खोल सकता है क्या? नहीं खोल सकता ना। तो there is a entry on the, there is a restriction on the entry of new firm, new firm की एंट्री पे रिस्ट्रिक्शन है, ठीक है।
और तीसरा फीचर क्या है, कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं है, ऑब्वियसली रेलवे का कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट नहीं है। अगला क्या है, फुल कंट्रोल ओवर प्राइस। यहाँ पर जो प्राइस होता है उस पर फुल कंट्रोल होता है, क्योंकि मोनोपोली है ना, दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है, एक ही फर्म है जो सर्विस प्रोवाइड कर रही है या प्रोडक्ट बना रही है, ठीक है, एक ही फर्म है तो वहां पे उसी की चलेगी, तो उसका फुल कंट्रोल हो, होता है ओवर द प्राइस। तो यहाँ पे दे आर द, बताइए, they are the price maker और प्राइस टेकर, बताइए, they are the price maker और प्राइस टेकर, तो they are the price maker. Monopoly में जो फर्म होती है that is the price maker, ये प्राइस मेकर होते हैं। और परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में क्या होते हैं, they are the price taker, वो प्राइस टेकर होते हैं, मार्केट डिसाइड करता है प्राइस, ठीक है, they are the price taker. यहाँ पे मोनोपोली में क्या होता है, they are the price maker, ठीक। अगला क्या है नेक्स्ट और पांचवा फीचर क्या है, पॉसिबिलिटी ऑफ प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। यहाँ पे पॉसिबिलिटी होती है कि मोनोपोली में प्राइस डिस्क्रिमिनेशन हो। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन ये एक इंपॉर्टेंट टर्म है, ध्यान रखना है आपको। देखिए प्राइस डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन एक टाइप, देखिए डिस्क्रिमिनेशन मतलब होता है अंतर, डिस्क्रिमिनेशन मतलब अंतर, प्राइस मतलब तो समझ रहे हैं जो भी प्राइस चार्ज की जाती है प्रोडक्ट की, यानी प्राइस डिस्क्रिमिनेशन एक टाइप की प्रैक्टिस होती है जिसमें जो सेलर होता है वो चार्ज करता है different price from different buyer, यानी जो डिफरेंट बायर है उनको डिफरेंट प्राइस पे करनी है for the same product, for the same service, यानी सेम गुड सेम सर्विस के लिए डिफरेंट बायर को डिफरेंट प्राइस चार्ज की जाती है इस प्रैक्टिस में, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन में। तो मोनोपोली में कभी कभार ऐस, मतलब मोनोपोली में चांसेस हैं, पॉसिबिलिटी है कि जो फर्म है वो प्राइस डिस्क्रिमिनेशन भी कर सकती है, यानी डिफरेंट बायर से डिफरेंट प्राइस चार्ज करें। जो रिच बायर्स हैं, ठीक है, एक जो higher level higher income group है उनसे शायद ज्यादा प्राइस चार्ज करे और जो लोअर इनकम ग्रुप है उनसे कम प्राइस चार्ज करे, तो ऐसा भी कर सकती है मोनोपोली में, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो this is called price discrimination, ये इंपॉर्टेंट है। चलिए, तो आपको फीचर समझ में आ गए। अब जरा जल्दी से मैं आपको डिमांड कर्व बता देती हूँ। Demand curve of monopoly firm, अगर कोई मोनोपोली फर्म है उसका डिमांड कर्व कैसा होगा, ठीक। तो मोनोपोली है, ठीक है, सिंगल फर्म है, उसका फुल कंट्रोल है प्राइस पे, बट इसका ये मतलब नहीं है कि वो जिस रेट पे चाहे उस रेट पे अपनी कमोडिटी को सेल करेगा, एक बात ये है, ठीक है। यहाँ पे मोनोपोली में फुल कंट्रोल होता है ओवर द प्राइस, लेकिन ऐसा नहीं होता है कि किसी भी प्राइस पे सेल करेगा। यहाँ पे अगर जो मोनोपोली फर्म है वो अपनी प्राइस को बहुत ज्यादा चार्ज करेगी ना, बहुत हाई कर देगी, तो बायर क्या होगा, बायर फिर इतना ज्यादा क्वांटिटी कंज्यूम नहीं करेगा, वो कम परचेजिंग करेगा। तो क्वांटिटी डिमांडेड किस पे डिपेंड करता है, वो बायर पे डिपेंड करता है ना। अगर बायर को लग रहा है कि वो प्राइस बहुत हाई है तो क्वांटिटी डिमांडेड वो क्या कर देगा, लो कर देगा। और अगर प्राइस लो रखेगा मोनोपोली फर्म तो ज्यादा से ज्यादा लोग उसको यूज करेंगे, उस प्रोडक्ट को खरीदेंगे। तो there is an inverse relationship between price and quantity demanded.
मोनोपोली के केस में प्राइस एंड क्वांटिटी डिमांडेड जो होता है इसके बीच में क्या है, there is a inverse relationship, sorry यहाँ पे वन बाई क्यू होगा, इनवर्स रिलेशनशिप होता है, ठीक है। जितनी प्राइस ज्यादा उतनी क्वांटिटी डिमांडेड कम होगा, ठीक है। इसीलिए इसका जो कर्व होता है, जो डिमांड कर्व होता है, दैट इज स्लोप डाउनवर्ड, ऐसा कर्व बनता है। जैसे जैसे प्राइस बढ़ती जाती है वैसे वैसे क्वांटिटी डिमांडेड क्या होती है, घटती जाती है, ठीक है। तो this is the demand curve of monopoly firm. पूछा जाता है कि ऑब्जेक्टिव में भी बहुत पूछा जाता है, वाइवा में भी पूछा जाता है कि मोनोपोली फर्म का डिमांड कर्व कैसा होता है। तो इसका डिमांड कर्व होता है स्लोप्स डाउनवर्ड। क्यों? क्योंकि because there is an inverse relationship between price of the commodity and quantity demanded, right. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कि मोनोपोली मार्केट स्ट्रक्चर अराइज क्यों करता है, क्यों मोनोपोली होती है। तो मोनोपोली का पहला कारण है शायद गवर्नमेंट लाइसेंसिंग की वजह से, गवर्नमेंट के कंट्रोल की वजह से। कुछ पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज ऐसी होती हैं जहां पे लाइसेंस, गवर्नमेंट लाइसेंस ही नहीं देती, कॉमन पीपल को लाइसेंस ही नहीं मिलता उस इंडस्ट्री में अपनी फर्म खोलने का, ठीक है। या कभी कभार पेटेंट राइट की वजह से, ठीक है, या फिर कभी कभार नेचुरल अकरेंस की वजह से। सपोज करिए कोई आइलैंड है, ठीक है, वहां पे कोई माइन है, ठीक है, माइन है, कोल की माइन है या किसी भी चीज की माइन है, गोल्ड की माइन है या कोल की माइन है, ठीक है। तो वो कोल की माइन जो भी पर्सन ओन कर रहा है तो उसी का पूरा कंट्रोल होगा ना over the price of that coal. यहाँ पे अगर इस आइलैंड पे जो भी कोल मिल रहा होगा तो ये जो कोल माइन का जो ओनर है, ठीक है, यही इसकी प्राइस डिसाइड करेगा ना। तो यहाँ पे तो एकदम मोनोपोली हो गई। तो because of some natural factors, natural occurrence के कारण भी मोनोपोली अराइज करती है। नहीं तो अधिकतर गवर्नमेंट लाइसेंसिंग, गवर्नमेंट के कंट्रोल के कारण या पेटेंट राइट के कारण मोनोपोली होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको तीसरा जो Structure of market है, that is monopolistic competition market, वो बताती हूँ। मोनोपोलिस्टिक, तो देखिए यहाँ पे आपको दो Monopolistic Competition Market है ना, दो टाइप के मार्केट स्ट्रक्चर का कॉम्बिनेशन है, इसीलिए मैं इसको तीसरे नंबर पे बता रही हूँ। Monopolistic Competition Market जो है, एक तो monopoly market, ठीक है, और एक Perfect competition market, इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। Monopolistic Competition Market के जो फीचर्स होंगे ना, वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होंगे। ये देखिए मैंने यहाँ लिखा है, मोनोपोलिस्टिक मार्केट के जो फीचर है वो कॉम्बिनेशन किसके हैं, monopoly market जो इससे पहले हमने पढ़ा, और Perfect competition market जो सबसे पहले पढ़ा था। इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है मोनोपोलिस्टिक मार्केट स्ट्रक्चर। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे बायर बहुत सारे होते हैं, सेलर भी बहुत सारे होते हैं, many buyer and many seller. लेकिन यहाँ पे क्या होता है, there is a product differentiation.
मतलब यहाँ पे जो प्रोडक्ट होता है हर सेलर का वो डिफरेंट होता है फ्रॉम द अदर सेलर। यहाँ पे हर सेलर जो होता है अपना डिफरेंट प्रोडक्ट बेच रहा होता है, यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे फिर ये कौन सा, मतलब कैसे प्रोडक्ट यहाँ पे बिकते होंगे, तो आपको बता दूं जैसे जो भी ब्रांड्स वगैरह हैं, ठीक है, कोई भी एफएमसीजी प्रोडक्ट ले लीजिए। अगर मैं सोप का एग्जांपल लूं तो सोप तो हमारे पास कितने सारे होते हैं, लक्स का सोप है, लिरल का सोप है, डव का सोप है, और भी कई कंपनीज के सोप हैं। शैम्पू का एग्जाम्पल ले ले, पैंटीन शैम्पू है और डव के शैम्पू आते हैं, हिमालय के शैम्पू आते हैं। तो ये क्या है, ये सब अलग-अलग ब्रांड है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, देयर आर मेनी सेलर, बहुत सारे सेलर हैं, बहुत सारी कंपनीज है जिनके शैम्पू मार्केट में अवेलेबल है, अलग-अलग ब्रांड अलग-अलग नाम के से, ठीक है। डिटर्जेंट की बात करूं तो देखिए यहाँ पे डिटर्जेंट भी बहुत सारे, टाइड है, सर्फ एक्सेल है और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, डिटर्जेंट भी बहुत सारे अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे देयर आर मेनी सेलर और यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है, सबका प्रोडक्ट अलग है, ठीक है, सबका प्रोडक्ट अलग ब्रांड नेम से है, ठीक है, यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। तो और यहाँ पे देर एक और इसका खास बात यहाँ पे ये होती है कि there is a partial control over the price of the product. यहाँ पे जो सेलर होता है ना, वहां यहाँ पे सेलर का थोड़ा सा पार्शियल कंट्रोल होता है अपने प्रोडक्ट पे, पार्शियल कंट्रोल होता है over the price of the product. यहाँ पे सेलर डिसाइड कर सकता है कि वो अपने प्रोडक्ट को किस प्राइस पे बेचेगा। आपने परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में देखा था ना, वहां पे तो सेलर का कोई कंट्रोल ही नहीं था प्राइस पे, ठीक है, वहां पे कोई कंट्रोल नहीं था। प्राइस कौन डिसाइड करता था, मार्केट प्राइस डिसाइड करता था on the basis of demand supply. Monopoly में कौन डिसाइड करता था, मोनोपोली में तो जो सेलर था वही डिसाइड करता था, ठीक है। लेकिन मोनोपोलिस्टिक, मैंने बताया ना, यहाँ पे फीचर दोनों के कंबाइन है। मोनोपोलिस्टिक में क्या होता है, पार्शियल कंट्रोल होता है प्राइस पे, यानी यहाँ पे जो सेलर होता है उसके पास थोड़ा कंट्रोल होता है कि वो अपनी प्राइस डिसाइड कर सकता है। इसीलिए तो शायद डव का जो सोप होता है वो काफी महंगा है और जो लक्स का या बाकी ब्रांड के बात करूं थोड़े से सस्ते हैं। तो यहाँ पे ब्रांड या कंपनी जो फर्म्स होती हैं वो अपने प्रोडक्ट की प्राइस डिसाइड कर सकती हैं एक लिमिट तक, मतलब पार्शियल कंट्रोल होता है। तो this is monopolistic competition market, ठीक। अब मैं इसके अगर कुछ फीचर्स की बात करूं तो सबसे पहला फीचर क्या है, there is large number of buyer and seller. यहाँ पे बायर एंड सेलर बहुत सारे होते हैं, बहुत सारी कंपनीज हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं जो फीचर्स बता रही हूँ ये आप यही सोप शैम्पू इनको ध्यान में रख के फीचर पढ़िएगा तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। या हम ले सकते हैं जैसे ब्रांड्स, अलग-अलग ब्रांड्स के कपड़े जो आते हैं या अलग-अलग ब्रांड के शूज जो आते हैं, ठीक है, कुछ भी ले सकते हैं आप। तो वो क्या है, वो सब मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मार्केट के एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे क्या है, there are large number of buyer and seller. दूसरा फीचर क्या है, यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। हर सेलर का जो प्रोडक्ट होता है दैट इज डिफरेंट, ठीक है। वो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट एक दूसरे का नहीं होते हैं, but they are close substitute.
वो परफेक्ट सब्स्टिट्यूट नहीं होते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप डव के सोप आपको यूज करने की आदत है तो आप लिरिल का सोप मतलब यूज करेंगे, ठीक है। ये परफेक्ट सब्स्टिट्यूट नहीं है, ठीक है, लेकिन एक क्लोज सब्स्टिट्यूट है। अगर सोप ही आपको यूज करना है तो एक ब्रांड की जगह आप दूसरा ब्रांड यूज कर सकते हैं, क्लोज सब्स्टिट्यूट है, but it is not a perfect substitute, ठीक है, क्योंकि हर प्रोडक्ट के फीचर अलग है, ठीक। तो यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। अगला जो फीचर है that is selling cost. Selling cost का मतलब है कि एडवर्टाइजमेंट पे जो खर्चा होता है। तो मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन मार्केट में जो फर्म्स होती हैं वो एडवर्टाइजमेंट पे बहुत हैवी खर्चा करती है, खूब एडवर्टाइजमेंट आता है। देखिए जितने भी सोप, शैम्पू, डिटर्जेंट और अलग अलग ब्रांड्स, इनके खूब ऐड आते हैं ना टीवी पे, तो ये एडवर्टाइजमेंट पे अच्छा खासा खर्चा करते हैं। फिर अगला फीचर क्या है, डाउनवर्ड स्लोपिंग डिमांड कर्व। इनका जो डिमांड कर्व होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, जैसे जैसे प्राइस बढ़ती जाती है इनकी क्वांटिटी डिमांडेड क्या होता है, कम होता जाता है, ठीक है। तो इनका डिमांड कर्व कैसा होता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग। ये भी वाइवा में बहुत पूछा जाता है कि इनका डिमांड कर्व कैसा होता है, ठीक है, दिस इज इंपॉर्टेंट. ये सारे ही जो चारों मार्केट है ना, इनका डिमांड कर्व पूछा जाता है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा यहाँ पे। और अगला फीचर क्या है, freedom of entry and exit. यहाँ पे भी फ्रीडम, देखिए स्पेलिंग गलत लिखी है मैंने, ई एक्स आई टी होगा, ठीक है, ये एस नहीं होगा। तो यहाँ पे फ्रीडम होती है एंट्री एंड एग्जिट की, यानी अगर कोई भी अपनी फर्म खोलना चाहे, ठीक है, किसी भी पर्टिकुलर इंडस्ट्री में, जैसे एफएमसीजी इंडस्ट्री में या किसी भी इंडस्ट्री में अपनी फर्म खोलना चाहे तो एंट्री इजी है, और अपनी फर्म को बंद करना चाहे हमेशा के लिए तो वो एग्जिट भी इजी है यहाँ पे, ठीक है, फ्रीडम है इसकी। जो नेक्स्ट फैक्टर है, नेक्स्ट जो फीचर है, that is lack of perfect mobility. Lack of perfect mobility, इसका मतलब क्या है, जो फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन है उनकी परफेक्ट मोबिलिटी नहीं है, ठीक है। अगला जो फीचर है that is lack of perfect knowledge. Lack of perfect knowledge का मतलब क्या है कि जो सेलर है एंड जो बायर है उसको पूरी कंप्लीट, पूरी परफेक्ट नॉलेज नहीं है मार्केट के बारे में, क्योंकि इतने प्रोडक्ट हैं, इतना प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन है, हर प्रोडक्ट अलग है, तो इसीलिए हर प्रोडक्ट की प्राइस क्या होनी चाहिए, तो यहाँ पे जो बायर है और जो सेलर है दोनों को ही मार्केट के बारे में परफेक्ट नॉलेज नहीं है, ठीक है। तो this is the feature of monopolistic competition market. I hope आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया है। अब हम पढ़ेंगे हमारा जो फोर्थ मार्केट स्ट्रक्चर है, दैट इज ओलिगोपोली. ओलिगोपोली बहुत खास है, ये एक अलग है थोड़ा सा। ओलिगोपोली वो मार्केट स्ट्रक्चर है जिसमें क्या है, there are few big firms. यहाँ पे कुछ फर्म्स है लेकिन वो बहुत बड़ी फर्म्स हैं, उनका मार्केट शेयर बहुत बड़ा है, ठीक है। बट यहाँ पे बायर तो वही है, large number of buyer, buyer बहुत सारे हैं लेकिन जो फर्म्स हैं वो कुछ हैं और बिग फर्म्स हैं, उनका मार्केट शेयर बहुत ज्यादा है, ठीक। फिर इसमें कुछ खास बात और है कि यहाँ पे प्राइस एंड आउटपुट डिसीजन जो है एक फर्म का, it significantly impact the price and output decision of its rival firm. यहाँ पे कुछ ही फर्म्स हैं, तो अगर एक फर्म का जो प्राइस है और कितना प्रोडक्शन कर रहा है ये बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालता है दूसरी फर्म पे।
यानी यहाँ पे जो इंटरडिपेंडेंस है, यानी एक फर्म दूसरी फर्म पे क्या है, बहुत ज्यादा डिपेंड कर रही है। एक फर्म की जो प्राइस एंड आउटपुट पॉलिसी है ये दूसरी फर्म को बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालती है, इसलिए यहाँ पे क्या है, कट थ्रोट कंपटीशन, एकदम गला काट के कंपटीशन हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। जैसे एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है, वैसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, कुछ बुक्स में आपको कोल्ड ड्रिंक का एग्जाम्पल, पेप्सी कोला और कोल्ड ड्रिंक का एग्जाम्पल मिलेगा। मैंने यहाँ पे टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर का एग्जाम्पल लिया है। कुछ बड़े जो टेलीकम्युनिकेशन की जो कंपनीज हैं वो है जियो, एयरटेल, वोडाफोन आइडिया, ठीक है। तो ये कुछ बड़ी कंपनीज हैं, ऑलमोस्ट सभी के पास इन्हीं के ही, मोस्टली इनका बहुत बड़ा मार्केट शेयर है। अगर मैं टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर की बात करूं तो बहुत बड़ा मार्केट शेयर इन्हीं कंपनीज का है, ठीक है। बाकी छोटी मोटी कंपनीज भी हैं पर बड़ा मार्केट शेयर इन कंपनीज का है। तो क्या है, this is oligopoly, this is the very good example of oligopoly market. यहाँ पे क्या है, फ्यू फर्म्स है, कुछ ही फर्म्स है and they are big firms, ये बड़ी फर्म्स होती हैं। और एक फर्म ने जो भी अपनी प्राइस डिसाइड की उसका इंपैक्ट पड़ता है दूसरे पे, हाँ पड़ता है। ये तो आप देखते होंगे टीवी पे ऐड, एक फर्म ने कोई अपना डिस्काउंट पॉलिसी लाई, अपने इंटरनेट के रेट कम किए, तो दूसरी फर्म तुरंत अपने और रेट कम कर देती है, ठीक है, या कोई नया और प्रमोशन स्ट्रेटेजी कुछ दूसरी यूज करती है, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा कह लीजिए कॉम्पिटिशन रहता है और एक फर्म की प्राइस एंड आउटपुट दूसरी फर्म को इम्पैक्ट डालती है, राइट। अब चलिए मैं आपको जल्दी से फीचर्स बता देती हूँ। सबसे पहला फीचर क्या है, यहाँ पे जो सेलर है वो क्या है, small number of big firm, come firms हैं but they are big firms, बड़ी फर्म्स हैं, ठीक है। दूसरा फीचर क्या है, हाई डिग्री ऑफ इंटरडिपेंडेंस, यानी एक फर्म दूसरी फर्म पे बहुत ज्यादा डिपेंड करती है क्योंकि कुछ ही फर्म है ना, इसलिए एक की प्राइस एंड आउटपुट पॉलिसी दूसरे की प्राइस पे इम्पैक्ट डालती है। अब ये तीसरा जो पॉइंट मैं बताने जा रही हूँ, this is very important, again demand curve, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन आता है कि डिमांड कर्व बताइए, ओलिगोपोली मार्केट का डिमांड कर्व कैसा है। तो एक बात बता दूं, जो डिमांड कर्व है ओलिगोपोली मार्केट का ना, it is not possible to determine the demand curve of oligopoly market. Oligopoly market की जो फर्म होती है ना, उसका डिमांड कर्व डिटरमाइन करना पॉसिबल नहीं है। अब आप पूछेंगे क्यों नहीं पॉसिबल है, क्योंकि देखिए ये पॉसिबल नहीं है कि प्रिडिक्ट कर सके चेंज इन क्वांटिटी। जो फर्म है उसने अपनी क्वांटिटी, मतलब क्वांटिटी में कितना चेंज आएगा when it changes its price. जो oligopoly मार्केट में जो फर्म होती है उसने अपनी प्राइस को चेंज किया, बढ़ाया या घटाया, तो उससे उसकी क्वांटिटी डिमांडेड में क्या चेंज आएगा, वो बढ़ेगी कि घटेगी, इसको प्रिडिक्ट किया ही नहीं जा सकता, ठीक है। सपोज करिए एक फर्म ने अपनी प्राइस को बढ़ा दिया, ठीक है, तो दूसरी तो उससे उसकी क्वांटिटी डिमांडेड पे क्या इंपैक्ट आएगा ये नहीं प्रिडिक्ट किया जा सकता। सपोज करिए ये जो फर्म है उसने अपनी प्राइस को घटा दिया, तो क्या पता जो कॉम्पिटिटर है वो भी अपनी प्राइस घटा दे, उससे भी ज्यादा घटा दे, ठीक है, तो उस जो बायर है वो क्या होंगे, दूसरी फर्म पे शिफ्ट हो जाएंगे। तो इसलिए यहाँ पे प्रिडिक्ट ही नहीं किया जा सकता कि फर्म ने अपनी प्राइस चेंज की तो क्वांटिटी डिमांडेड पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो इसीलिए यहाँ पे demand curve is unpredictable, not possible to determine, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला जो फीचर है that is formation of cartel. Formation of cartel, cartel ये एक नया वर्ड होगा आपके लिए। कार्टेल, जब वैसे मैंने एमसीक्यू कराया था, मेरे इकोनॉमिक्स पे मैंने लगभग 100 एमसीक्यू डिस्कस किए हैं अपने चैनल पे। मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है, 1000 एमसीक्यू सीरीज है, उसमें तो मैंने डिफरेंट सब्जेक्ट पे एमसीक्यू डिस्कस किए हैं, तो वहां पे मैंने इकोनॉमिक्स पे भी 100 एमसीक्यू डिस्कस किए हैं। तो वहां पे बहुत सारे क्वेश्चन एमसीक्यू में मैंने एक बात नोटिस की कि और वो एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन मैंने वहां पे डिस्कस किए हैं, तो वहां मैंने नोटिस किया है कि ओलिगोपोली पे इतने क्वेश्चन पूछे जाते हैं ना एमसीक्यूज में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में। तो ओलिगोपोली इसीलिए मैंने कहा थोड़ा सा खास है, इसको ध्यान से पढ़ना है। कार्टेल पे भी बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डिमांड कर्व पे बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान से पढ़ना है। तो oligopoly market में क्या होता है, देयर इज कार्टेल, ठीक है, कार्टेल फॉर्म होता है। कार्टेल का मतलब क्या होता है, ये एक टाइप का अरेंजमेंट है जिसमें फर्म्स जो होती है, oligopoly market की जो फर्म्स होती हैं वो अपने बीच में कंपटीशन को अवॉइड करने के लिए एक अरेंजमेंट फॉर्म करती है, एक अग्रीमेंट करती हैं आपस में, उसको कहते हैं कार्टेल, ठीक है, जिसमें वो price and output quota fix करती हैं। इसमें ये प्राइस डिसाइड करती हैं एंड आउटपुट कोटा, यानी आउटपुट कितना किया जाएगा, प्रोडक्शन कितना किया जाएगा, ये कोटा डिसाइड करती हैं, ठीक है। तो this is called cartel. Even मुझे एक क्वेश्चन याद आ रहा है, उसमें पूछा था, चार ऑप्शन दिए थे, तो उसमें एक ऑप्शन था कि कार्टेल जो है किससे रिलेटेड है, तो cartel is related with perfect competition market की मोनोपोली की ओलिगोपोली की Monopolistic market. तो ये जो कार्टेल वर्ड है ना, ये oligopoly market से रिलेटेड है, ठीक। um, अगला जो फीचर है that is entry barrier. Entry barrier का मतलब क्या है कि हर फर्म इस oligopoly market में अपनी मतलब बिजनेस स्टार्ट नहीं कर सकती है। यहाँ पे लाइसेंस होता है, यहाँ पे पेटेंट राइट होता है, ठीक है। तो जो न्यू फर्म्स है वो इतनी आसानी से मतलब oligopoly market में इंटर नहीं कर सकती है, ठीक है। थोड़ा सा यहाँ पे लाइसेंसिंग का मतलब प्रोसेस होता है। नेक्स्ट जो फीचर है that is non price competition, ये भी इंपॉर्टेंट है। नॉन प्राइस कंपटीशन का मतलब क्या है, देखिए नॉन प्राइस यानी यहाँ पे एक बात तो मैंने लास्ट स्लाइड में बताया था कि यहाँ पे फर्म्स में कंपटीशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, लेकिन ये जो फर्म्स होती हैं इनमें नॉन प्राइस कंपटीशन होता है। नॉन प्राइस कंपटीशन मतलब कि ऐसा नहीं है कि एक फर्म ने अपनी प्राइस कम की, दूसरी फर्म ने भी और कम कर दी, फिर तीसरी ने और कम कर दी, फिर पहली वाली ने और कम कर दी, तो ये प्राइस को लेके ये कंपटीशन नहीं करते हैं, ये अपनी सर्विस को लेके कंपटीशन करते हैं, ये और फीचर अपनी सर्विस और अच्छी कर देंगे, ठीक है, अपना प्रमोशन जो एडवर्टाइजमेंट है वो और बढ़ा देंगे, ठीक है, और वो बाकी दूसरी और प्रमोशनल स्ट्रेटेजी पे ध्यान देते हैं। वो प्राइस पे, मतलब यहाँ पे प्राइस वॉर नहीं होती है, oligopoly market में प्राइस वॉर नहीं होती है। जैसे कि एग्जांपल है जो पेप्सी है वो भी दस रुपए की थी एक समय में और कोला भी दस रुपए की है, तो दोनों की प्राइस सेम है, लेकिन वो दूसरे फ्रंट पे कंपटीशन करते हैं, दोनों का ब्रांड प्रमोशन अलग तरीके से होता है, ठीक है, बाकी चीजों में कंपटीशन होता है बट इनको प्राइस को लेके ये कोई प्राइस वॉर नहीं करते हैं। तो ये एक फीचर है oligopoly market का। तो I hope अब मुझे लगता है कि आपको चारों जो मार्केट हैं वो अब अच्छे से समझ में आ गए होंगे, ठीक। अगर अच्छे से समझ में आ गया है तो बस मैं जल्दी से अब आपको इनके बीच में कंपैरिजन जो है, क्योंकि ये भी बहुत पूछा जाता है एग्जाम में, इनके बीच में कंपैरिजन, तो अगर चारों मार्केट समझ में आ गया है तो कंपैरिजन आप खुद भी कर सकते हैं। जल्दी से बस मैं आपको रिवाइज करवा दे रही हूँ। चलिए इस कंपैरिजन से हमारा रिवीजन भी हो जाएगा जो अभी तक हमने पढ़ा था। सबसे पहला जो ये देखिए यहाँ पे लिखा है मैंने perfect competition, monopolistic, monopoly, oligopoly, ठीक। अगर मैं number of seller, number of buyer के बेसिस पे कंपेयर करूं तो Perfectcompetitionmarket में बायर सेलर लार्ज नंबर में होते हैं, मोनोपोलिस्टिक में भी लार्ज नंबर में होते हैं, बट मोनोपोली में क्या होता है, रेलवेज सिंगल सेलर लेकिन लार्ज नंबर ऑफ बायर, ठीक। ओलिगोपोली में क्या है, एग्जाम्पल लीजिए टेलीकम्युनिकेशन का, वहां पे क्या है, small number of big seller, big seller है लेकिन कम नंबर में, ठीक है, और लार्ज नंबर ऑफ बायर है, ठीक। अच्छा, ये जो आपको रटना नहीं पड़ेगा, आप हमेशा एग्जाम्पल में इसको ध्यान में रखिए। जैसे परफेक्ट कंपटीशन यानी एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट, ठीक है, मोनोपोलिस्टिक यानी ये जो सोप शैम्पू, इन सबको ध्यान में रखिए, मोनोपोली यानी रेलवे, ठीक है, ओलिगोपोली यानी टेलीकम्युनिकेशन, ठीक है, जियो एयरटेल, ये इसको ध्यान में रख के आप सारे करिए तो बहुत आसानी से आप कर लेंगे। अगला क्या है, अगला इनके बीच में डिफरेंस जो है उसका बेसिस क्या है, प्रोडक्ट। परफेक्ट कंपटीशन में होमोजीनियस प्रोडक्ट, एक जैसे प्रोडक्ट। मोनोपोलिस्टिक में क्या होता है, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, प्रोडक्ट अलग अलग होते हैं। मोनोपोली में क्या होता है, एब्सोल्यूट प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, यानी उसका कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट है ही नहीं मार्केट में। रेलवे का कोई क्लोज सब्स्टिट्यूट है नहीं है ना। ओलिगोपोली में क्या होता है, होमोजीनियस और डिफरेंशिएटेड दोनों टाइप के प्रोडक्ट होते हैं, ठीक। सारी टेलीकम्युनिकेशन सर, जो कंपनीज हैं वो एक ही चीज तो प्रोवाइड कर रही हैं, ठीक है, सभी एक चीज प्रोवाइड कर रही हैं, नेटवर्क प्रोवाइड कर रही हैं, ठीक है, इंटरनेट प्रोवाइड कर रही हैं, लेकिन उनमें भी डिफरेंशिएशन है, तो होमोजीनियस भी होती हैं, डिफरेंशिएटेड भी होती हैं। अगर फिर प्राइस के बेसिस पे इनको डिवाइड किया जाए, डिफरेंस देखा जाए, तो Perfectcompetitionmarket में प्राइस क्या होती है, सेम होती है, they are the price taker. Monopolistic में प्राइस यूनिफॉर्म नहीं होती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन होता है। मोनोपोली में तो यूनिफॉर्म नहीं होती है, ठीक है, यहाँ पे प्राइस डिस्क्रिमिनेशन होता है। प्राइस डिस्क्रिमिनेशन बताया था ना, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन मतलब सेम मतलब डिफरेंट प्राइस चार्ज करना to different buyer, different buyer से डिफरेंट प्राइस चार्ज करना, उसको कहते हैं प्राइस डिस्क्रिमिनेशन। ठीक, oligopoly market में क्या होता है? oligopoly market में भी प्राइस यूनिफॉर्म नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन है, प्रोडक्ट अलग है। फिर अगर मैं एंट्री ऑफ फर्म के बेसिस पर डिवाइड करूं तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में फ्री एंट्री है, कोई भी अपनी फर्म खोल सकता है। Monopolistic market में एब्सोल्यूट फ्रीडम नहीं है, बहुत इजी नहीं है। मोनोपोली में तो पॉसिबल ही नहीं है, रेलवे के अलावा कोई और नहीं, गवर्नमेंट कंट्रोल है, उसके अलावा कोई और नहीं खोल सकता। ओलिगोपोली में भी रिस्ट्रिक्टेड है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे पेटेंट है, कॉपीराइट है, मतलब पेटेंट है, ठीक है, लाइसेंस वगैरह है, कॉपीराइट नहीं, लाइसेंस वगैरह है, तो इसलिए यहाँ पे ओलिगोपोली में भी रिस्ट्रिक्शन है। और अगर नॉलेज Of Market कंडीशन की बात करें तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में परफेक्ट नॉलेज होती है, बायर और सेलर दोनों को परफेक्ट नॉलेज होती है regarding the product price and other thing. लेकिन मोनोपोलिस्टिक में क्या होता है, इम्परफेक्ट नॉलेज होती है, मोनोपोली में भी इम्परफेक्ट नॉलेज होती है, ओलिगोपोली में भी इम्परफेक्ट नॉलेज होती है। ठीक, अब जरा डिमांड कर्व की बात करें, ये जो फर्म्स है उनके डिमांड कर्व की बात करें तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में कैसा डिमांड कर्व था? हॉरिजॉन्टल ऐसा बना था ना, हॉरिजॉन्टल स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो यहाँ पे डिमांड कर्व, डिमांड अगर इलास्टिसिटी की बात करें परफेक्टली इलास्टिक था। मोनोपोलिस्टिक में कैसा डिमांड कर्व था? डाउनवर्ड स्लोपिंग था, लेकिन रिलेटिवली मोर इलास्टिक था। मोनोपोली में कैसा डिमांड कर्व था? वो भी डाउनवर्ड स्लोपिंग था, लेकिन रिलेटिवली लेस इलास्टिक था। और ओलिगोपोली में तो आप स्पेसिफाई कर ही नहीं सकते, डिटरमाइन कर ही नहीं सकते। ठीक, अगला जो डिफरेंस है सेलिंग कॉस्ट के बेसिस पे है। परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में सेलिंग कॉस्ट रिक्वायर्ड ही नहीं है, यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट वगैरह नहीं होता, ठीक है, किसी को एडवर्टाइजमेंट करने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे प्रोडक्ट सिमिलर है, होमोजीनियस प्रोडक्ट है। मोनोपोलिस्टिक में क्या होता है, हैवी एडवर्टाइजमेंट, सोप, शैम्पू, इन सब के ब्रांड्स के एडवर्टाइजमेंट आप खूब देखते हैं। मोनोपोली में भी रेलवे के एडवर्टाइजमेंट करता है, ठीक है, यहाँ पे भी एडवर्टाइजमेंट रिक्वायर्ड नहीं है। ओलिगोपोली में भी एडवर्टाइजमेंट होता है, एयरटेल, जियो, इन सब के एडवर्टाइजमेंट आप देखते ही रहते हैं, ठीक है। Degree of price control, price control, price पे कितना कंट्रोल है उसके बेसिस पे डिवाइड करें तो परफेक्ट कंपटीशन मार्केट में तो प्राइस कंट्रोल एकदम है ही नहीं, इसीलिए कहा जाता है they are the price taker. ये क्या है? Price taker, not price maker, ठीक है। तो यहाँ पे प्राइस पे कोई कंट्रोल नहीं है। मोनोपोलिस्टिक में क्या है? पार्शियल कंट्रोल, पार्शियल कंट्रोल है प्राइस पे। मोनोपोली को तो फुल कंट्रोल है, रेलवे अपने हिसाब से प्राइस चार्ज कर सकता है। ओलिगोपोली में भी पार्शियल कंट्रोल है, ठीक है। तो these were the few differences between these four type of market. ये जो चार मार्केट के फॉर्म है इनके बीच में ये कुछ डिफरेंस थे, ठीक। तो मुझे लगता है कि आज जो कुछ भी मैंने पढ़ाया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत इजी कॉन्सेप्ट है और इस पे क्वेश्चन आता ही आता है एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए अब इसको अच्छे से पढ़िएगा। अगले टर्न पे हम लोग पढ़ेंगे मार्केट इक्विलिब्रियम, राइट। और शायद उसके बाद हमारा पूरा जो कॉन्सेप्ट है Microeconomics का जितने भी टॉपिक थे उसके बाद हमारे फिनिश हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए फिर अगर वीडियो समझ में आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। एक एक वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत एफर्ट लगता है। आप में से काफी बच्चे यूट्यूबर हैं तो आप मतलब समझ सकते हैं कि कितना मेहनत लगता है। तो प्लीज इन वीडियो को लाइक किया करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करिए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। God bless you.